नमस्कार दोज्टों, आउसी के चैनल में आपका स्वागत है आज मैं सिंगल कलर का ये खुबसुरा सा डिजाइन बनाई हूँ जिसे आप किसी भी लेडिस प्रोजेक्ट में बना सकते हैं ये सब में बहुत ही अच्छा लएगा इसे बनाने के लिए 13 के मल्टिपल फंदे चाहिए और 2 फंदा एक्स्ट्रा इसमें 3 डिजाइन पड़े हूए हैं यानि की 39 प्लस 2, 41 स्टेचे इसमें पड़े हूए हैं तो चलिए फ्रेंट्स हम डिजाइन बनाते हैं बार्डर बनाने के बाद ये डिजाइन का पहला लाइन है मैंने इसमें बार्डर नहीं बनाया है आप चाहें तो बार्डर बना सकते हैं चाहें टारेक्ट ही डिजाइन डालतें तो ये पहला लाइन है पहला फंदा सीधा बनेंगे या स्लिप कर लेंगे फिर तीन फंदा उल्टा एक, दो, ती उसके बाद उन दूसरी ओर करेंगे तो फंदा एक साथ लेंगे और एक सीधा फंदा बना लेंगे और एक और सीधा फंदा दो फंदे का एक किया और नेक्स्ट एक सिंगल सीधा फंदा अब हमारा उन दूसरी ओर है उसे ऐसे उपर से ले आके वापस दूसरी तरफ कर देंगे अगला फंदा स्लिप कर लेंगे उन दूसरी तरफ है उपर से ऐसे घुमा के फिर वापस दूसरी तरफ कर लेंगे अगला फंदा सीधा फिर दो फंदो को एक साथ लेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बना लेंगे अगला तीन फंदा उल्टा एक, दो, तीन पहला फंदा एज स्टीच है और इन ही तेरा फंदो को हमें पूरी स्वेटर में तूराना है तेरा फंदो को बुरने के बाद इन ही तेरा फंदो को हम वापस दूराएंगे एक, दो, तीन, उन दूसरी ओर करेंगे, दो फंदो को एक साथ लेंगे, एक उल्टा फंदा बनाएंगे, फिर एक फंदा उल्टा, अब उन दूसरी तरफ है, ऐसे उपर से घुमा के, फिर वापस दूसरी तरफ लेते जाएंगे, और नेक्स्ट फंदा स्लिप कर लेंगे, उ दो फंदो को एक साथ लेंगे और एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा बनाएंगे यानि दो का एक कर दिया फिर उन अपनी और करेंगे और तीन फंदे उल्टे फिर इन्हीं तेरा फंदो को हम वापस दोराएंगे तीन फंदा उल्टा ये इस दिजाइन का हो गया अगले द दो पन्दा के लिए वा दुसरी तरफ है उपर से चणवा उल्ऊ से लाएं tabii और से एक सीधा बनाएं पूर से वह प्रन बूसरी तरफ है ऊपर से घुमा के लाएंगे एक सीधा बनाएगे दो पन्दा एक साथ लेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर उन अपनी और करेंगे और तीन फंदा उल्टा लास्ट फंदा एज स्टीच है और इसे हम सीधा बना लेंगे इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्रीट करेंगे और रॉंग सैट से यह सेकेंड रो है और रॉंग सैट पहला फंदा परल बाइन जैसे स्लिप कर लेंगे या फिर उल्टा बन लेंगे फिर तीन फंदा सीधा सामने से हमने तीन फंदा उल्टा बना था यहाँ पर तो यह तीन फंदा सीधा फिर यह यहां पर साथ फंदे उल्टे एक दो यह जाली तीन एक फंदा स्लिप किया था वह चार फिर जाली पाँच और यह दो फंदा साथ फंदे उल्टे फिर तीन फंदा सीधा पहला फंदा एज स्टीच है और इन्हीं तेरा फंदों को हमें पूरी लाइन में दोराना है फिर तीन फंदा सीधा बुनेंगे उन अपनी ओर करेंगे साथ फंदा उल्टा एक दो तीन चार पाँच छे साथ और फिर तीन फंदा सीधा तेरा फंदे हो गया फिर नेक्स्ट तेरा फंदा याने कि तीन फंदा सीधा फिर साथ फंदा उल्टा पाँच छे साथ फिर तीन फंदा सीधा और लास्ट फंदा उल्टा थर्ड रो और फ्रंट साइड पहला फंदा पहला फंदा या जिस टीच छे सीधा बुन लेंगे या स्लिप कर लेंगे फिर दो फंदे सीधा उल्टे एक दो पिछली लाइन में यहाँपे तीन फंदे थे इस लाइन में घटके दो रह घग उपर हमें जाली देना है, इसलिए उन अपनी और करेंगे, अगला फंदा सीधा और सेंटर फंदे को हम स्लिप करेंगे, फिर अगला फंदा सीधा और इस जाली के उपर हमें जाली देना है, इसलिए उन अपनी और करेंगे, एक फंदा सीधा बनेंगे, फिर दो फंदो को एक साथ लेंगे और एक सीधा बना लेंगे दो का एक करते हुए यहां पर पिश्टी बार में छे उल्टे फंदे थे अपकी दो घड़ जाएंगे और चार उल्टे फंदे रह जाएंगे एक दो तीन चार इन्हीं तेरा फंदो को हमें पूरी लाइन में दोराना है दो फंदा उल्टा हो गया फिर दो फंदो को एक साथ लेंगे एक सीधा फंदा बनाएंगे अगला फंदा सीधा उन अपनी ओर करेंगे और अगला फंदा जाले देते हुए सीधा नेक्स्ट फंदे को हमें slip कर लेना है अगला फंदा सीधा फिर उन अपनी और करना है और अगला फंदा जाली देते हुए सीधा फिर दो फंदो को एक साथ लेंगे एक सीधा फंदा बनाएंगे और फिर दो फंदा उल्टा ये तेरे फंदे का ये केबल हो गया इन्ही तेरे को हम फिर से दूर आएंगे दो फंदा उल्टा बनेंगे दो फंदो को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा अगला फंदा सीधा यहां पे फंदा घटा है और यहां पे जाली देने से वह बैलेंस हो जाएगा उन अपनी और करेंगे अगला फंदा जाली देते हुए सीधा से दो फंदो को एक साथ लेंगे एक सीधा फंदा बनाएंगे और यहां पे पहले तीन फंदा था एक घट गया अब दो फंदे उल्टे रह गया है और लास्ट फंदा एज स्टीच है उसे सीधा बना लेंगे रॉंग साइड से पहला फंदा स्लिप कर लेंगे फिर दो फंदा सीधा उन अपनी और करेंगे नौ फंदा उल्टा एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नौ फिर दो फंदा सीधा पहला फंदा एज स्टीच है और इन ही तेरा फंदो को हमें पूरी लाइन में दूराना है दो फंदा सीधा फिर नौ फंदा उल्टा फिर दो फंदा सीधा इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कम्प्लेट कर लेंगे फिफ्थ रो और फ्रंट साइट पहला फंदा स्लिप कर लेंगे अगला फंदा उल्टा फिर दो फंदो को एक साथ लेंगे एक सीधा फंदा बनाएंगे और फिर अगला फंदा सीधा उन अपनी और करेंगे अगले दो फंदे सीधे बनाएंगे और सेंटर फंदा इसे हम स्लिप कर लेंगे फिर दो फंदा सीधा उन अपनी और करेंगे अगला फंदा जाली देते हुए सीधा फिर दो फंदो को एक साथ लेंगे और दो का एक कर लेंगे सीधा बनाएंगे फिर उन अपनी और करेंगे और दो फंदा उल्टा यहाँ पे 6 फंदा था और घड़ते हुए अब 2 फंदा रह गया है फिर 2 फंदो को एक साथ लेंगे, एक सीधा फंदा बनाएंगे, अगला फंदा सीधा फिर उन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा जाली देते हुए सीधा, नेक्स्ट फंदा सीधा फिर उसके बाद अगले फंदे को सीधा बनाएंगे, उन अपनी ओर करेंगे, यहाँ जाली के उपर हमें जाली देना है, तो अगला फंदा जाली देते हुए सीधा फिर दो फंदो को एक साथ लेंगे, और दो को एक साथ लेते हुए, बैक लुप से एक सीधा फंदा बनाएंगे, दो फंदा उल्टा, उन दूसरी और करेंगे, दो फंदो को एक साथ लेंगे, एक सीधा फंदा बनाएंगे, फिर एक फंदा सीधा, पिर उन अपनी और करेंग और जाली देते हुए दो फंदा सीधा बनाएंगे नेक्स्ट फंदे को स्लिप कर लेंगे फिर दो फंदा सीधा उन अपनी और करेंगे अगला फंदा जाली देते हुए सीधा फिर दो फंदो को एक साथ लेंगे और एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर उन अपनी ओर करेंगे एक फंदा उल्टा और लास्ट फंदा सीधा और रॉंग साइड से जहां सीधा दिखाई दे रहा है मां सीधा जहां उल्टा दिखाई दे रहा है मां उल्टा सिख्थ रू और रॉंग साइड पहला फंदा स्लिप कर लेंगे अगला फंदा सीधा, फिर ग्यारा फंदा उल्टा, एक, दो, ती, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, और फिर एक फंदा सीधा, पहला फंदा एज स्टीच है, और इन ही तेरा फंदो को हमें पूरी लाइन में दूराना है, और लास्ट फंदा एज स्टीच है, उसे हम उल्टा बुलनेंगे, सेवन्थ रो पहला फंदा स्लिप कर लेंगे फिर दो फंदो को एक साथ लेंगे एक सीधा फंदा बनाएंगे अगला फंदा सीधा उन अपनी और करेंगे और तीन फंदे सीधे जाली देते हुए सीधे एक दो तीन फिर अगला फंदा स्लिप कर लेंगे फिर तीन फंदा सीधा एक दो तीन फिर उन अपनी और करेंगे अगला फंदा जाली देते हुए सीधा फिर दो फंदे को एक साथ ल पहला फंदा एज स्टीच है और इन ही 13 फंदो को हमें पूरी लाइन में दोराना है दो फंदो को एक साथ लेता है एक सीधा फंदा बनाना है यहाँ पे हमारे पास 6 फंदे थे और सारे गटके अब 1 फंदा यहाँ पे उल्टा नहीं बचा है अगला फंदा सीधा उन अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा सीधा बनाएंगे तीन फंदा उल्टा यहाँ पे था अब वो यहाँ पे तीन फंदा सीधा हो गया है अगला फंदा स्लिप करेंगे तीन फंदा सीधा उन अपनी और करेंगे अगला फंदा जाली देते हुए सीधा फिर दो फंदो को एक साथ लेंगे एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर इनी तेरा फंदो को हम दोराएंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे एक सीधा फंदा बनाएंगे एक फंदा सीधा फिर उन अपनी और करेंगे और जाली देते हुए तीन फंदा सीधा एक, दो, तीन एक फंदा स्लिप करेंगे फिर तीन फंदा सीधा फिर उन अपनी और करेंगे अगला फंदा जाली देते हुए सीधा फिर दो फंदो को एक साथ लेंगे एक सीधा फंदा बनाएंगे और लास्ट फंदा सीधा और रॉंग साइड से यानि आठवी लाइन में सभी फंदे उल्टे हो जाएंगे नाइन्थ रो और फ्रंट साइड पहला फंदा अजस्टी चैसे सिल्प कर लेंगे उन अपनी ओर करेंगे तीन फंदा उल्टा फिर उन दूसरी ओर करेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर अगला फंदा सीधा फिर उन दूसरी ओर है इसे उपर से चड़ा के वापस दूसरी ओर लाएंगे अगला फंदा स्लिप करेंगे उन दूसरी ओर है उपर से चड़ा के वापस दूसरी हो लाएंगे और अगला फंदा सीधा दू粉 फंदो को 1 साथ लूएंगे ayy शीदा बनाएंगे प्रूति साथ लूट लूँरेट therefore 7 लानि फंदो ई sovereign reelt उलट कर वे फृति हुआ यानि हमारा पैलाrdف in hello the door I just इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लेट कर लेंगे रांग सैट से पहला फंदा उल्टा तीन फंदा सीधा और फिर साथ फंदा उल्टा फिर तीन फंदा सीधा इनी तेरा फंदो को हमें पूरी लाइन में दोराना है यानि कि अपना दूसरा लाइन हमें रिपीट करना है अलेवन्थ रो में हम अपना थार्ड रो दोराएंगे तो आप देख रहे हैं फ्रेंट कि यहाँ पे छे फंदे उल्टे हैं और हर सीधी लाइन में दो दो फंदे घटते चले जा रहे हैं और यहां पर जाली के साथ ही यहां फंदे बढ़ते चल जाएंगे तो एक साइट के तीन फंदे और एक डिजाइन के तीन फंदे और एक डिजाइन के तीन फंदे तो यहां पर देखिए तीन फंदे वापस आ जा रहा है तो आफ लाइन का यह रिपीटेड डिजाइन है और इन्ही आठो लाइनों को हमें दूराते रहना है पूरे स्वेटर में तो फ्रेंस डिजाइन आपके सामने है सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा डिजाइन आपके सामने है यदि आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे अपने स्वेटर में बनाएए इसे लाइक कीजिए चैनल को सबस्क्राइब कीजिए डिजाइन को अपने दोस्तों में अपने रिष्टेदारों में शेयर कीजिए बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नाटिफिकेशन आपको मिल सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद